नमस्कार दोस्तों मैं हूँ स्रेश पठानिया और आप देख रहें एक्टर न्यूस आज सिफसेना हिंद ने पठान कोट में छीद आजम सरदार बगर सिंग के जनम दिप्स के अपसर पर एक कार्यकरम अजोज़त किया जिसमें पार्टी के राष्टी कोर कुमेटी चेर्मेन बाराष्टी प्रवक्ता एंटी खालिस्तान प्लांट रवी शर्मा ने बिशेश तोर पर शिर्कत की पेशाय सबंदी टीम एक्टर न्यूस की एक रिपोर्ट रस्ता उना ने देश दी अजादी करान वेले हिंदुस्ताने नों दस्या असी उना दे नक्षे कदम दे उत्ते बिल्कुल तनमन तन दिनाल चलांगे जी पोर मेरे केई पर अपवन जी जी नाल ने उना दा बहुता नवाद करना है कि जना ने अज सारे न संजोग पर केई पर शिंग दे जर्म दे नू मनाया गया जैए शीराम दोस्तों मैं रवी शर्मा राष्टी कोर कमिटी चेर्मेन राष्टी प्रवक्ता एंटी खालिस अज सक्षियत नो याद कीता गया है नमन कीता गया है जिना दी शहादत दी बदालत आपा अजादी दा सोख ले रहे हैं अजादी दो मान रहे हैं मेरी मुराद शहीद पकसिंग जी जिना आज जनम द्याड़ा है और आज मेरे छोटे वील राहुलवलों एक वदिया उपर के जड़े लोग शहीद दी शहादत नो याद नहीं कर दे ओ इतिहास खत्म हो जाते ने और साड़ा दाइता बंदा है के जिना शहीद दी बदालत आज आपा अजाद मुल्क रेचे साल है रहे हैं उन्हानों असी नमन करिए उन्हानों याद करिए मैं पंजाब सरकार को र करना के शिमसन हिंद बहुत जल्द इनानों शहीद दा दर्जा दुआन वासते इको प्राला करेगी जो कि आज ताक इनानों नहीं मिलिया और ये बहुत तगड़ी एक ड्रॉब्याक रिया साड़ा कि असी आई ताक इनानों शहीद दा दौर्जा नहीं दुआ पाए जद क แล कि हर बार आसे इनानों शहीद काईके संवोधत कर ना शहीद काके इना जनम्द। मनाना और शहीद काके of कक करने हैं लेकिन कताबां रिवेच आज भी इनान बाद दर्जा नहीं मिले ऊस सर्धें को धो झाल झाल